सेक्स, सस्पेंस और षड्यंत्र तीनों से भरपूर है ये सीरीज़ और अगर आपने अब तक ये सीरीज़ नहीं देखा हो तो देख लीजिएगा क्योंकि आगे स्पॉयलर्स आने वाले हैं। आज हम डिस्कस करेंगे तीन रहस्यमय चीज़ें या तीन चीज़ें जो सिंबॉलिकली कही गई हैं और हम शायद पहली बार जब देख रहे हों तब वो समझ ना पाए हों। पहली चीज़, जब वो मिस्टीरियस सेल्समैन आते हैं और Gi-Hun को कहते हैं कि रेड या ब्लू पैड दोनों में से कोई एक चूज़ करो तो वो एक symbolism भी हो सकता है ब्लू प्लेयर्स के लिए और रेड जो है वो वर्कर्स के लिए। अगर आप गौर से देखेंगे तो प्लेयर्स का एक ड्रेस स्कीम है, यूनिफॉर्म है और जो वर्कर्स हैं उनका एक यूनिफॉर्म है। वर्कर्स और रेड रिप्रेजेंट्स द सिस्टम और जो प्लेयर्स हैं वो ब्लू या टील कलर रिप्रेजेंट करते हैं। तो वो एक चीज़ है जो शायद आपने मिस की हो और अगर आप गौर से देखें तो वो एक symbolism वहाँ नज़र आता है। और तीसरा पॉइंट जब हम डिस्कस करेंगे तब आप जानेंगे एंड में कि ये रेड ब्लू कलर कैसे और एक और क्लू छोड़ता है सीज़न टू के लिए। दूसरा पॉइंट, जब वीआईपीज विजिट करते हैं आइलैंड पे तब एक वीआईपी दूसरे वीआईपी को बोलते हुए नज़र आते हैं कि कि बाकी गेम्स इनसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग हैं या you know बाकी गेम्स यानी क्या, यानी कहीं और किसी और कंट्री में भी ये गेम्स हो रहे हैं। और जब वो कॉप फाइल्स देख रहे होते हैं, फाइल्स ब्राउज कर रहे होते हैं, तब आपने देखा होगा कि सालों से चला आ रहा है ये गेम्स, कुछ नया नहीं है ट्वेंटी ट्वेंटी में। और जब वीआईपीज़ विजिट करते हैं आइलैंड को तब आ, हमें सुनने मिलता है कि और जगह पे गेम्स और अच्छे हैं या और इंटरेस्टिंग हैं और प्लेयर्स और इंटरेस्टिंग हैं। तो इसमें एक क्लू पता चलता है कि ये गेम्स और बाकी कंट्रीज़ में भी हो रहे हैं। बड़ा दिलचस्प होगा ये सेकेंड सीज़न में देखने में कि किसी और कंट्री में, इंडिया में या कहीं और ये सीरीज़ हो रही है या एपिसोड सीज़न हो रहा है और हम यहाँ पे कबड्डी और खो खो और इस तरीके इस तरीके के गेम्स में प्लेयर्स एलिमिनेट हो रहे हैं और शूट हो रहे हैं। और जैसा आप वेस्ट वर्ल्ड में देखते हैं कि पहला पहले सीज़न में वेस्ट वर्ल्ड में आप एक ही दुनिया देख रहे होते हैं और फिर आपको पता चलता है कि बाकी कंट्रीज़ में भी बाकी वर्ल्ड्स भी हैं वेस्ट वर्ल्ड में। तो उसी तरह यहाँ पे अभी तो आपने सिर्फ कोरिया देखा है, लेकिन हो सकता है कि सीज़न टू में आपको बाकी कंट्रीज़ भी देखने मिले। और तीसरा पॉइंट कि जब Gi-Hun अपना hair red theme red colour करते हैं, उसका भी एक छोटा सा सिग्निफिकेंस हमें ऐसा लगता है कि आने वाले सीज़न में वो सिस्टम का हिस्सा होंगे। आपने देखा होगा कि जब Gi-Hun जा रहे होते हैं फ़्लाइट में जाते जाते मुड़ जाते हैं, लॉस एंजलिस जा रहे होते हैं अपनी बेटी से मिलने के लिए, पर वो जाते जाते मुड़ जाते हैं इससे इस ऑर्गेनाइजेशन से बदला लेने के लिए या लड़ने के लिए। लेकिन आप ये भी गौर कीजिएगा कि उन्होंने अपने बाल जो हैं कि लाल कर रखे हैं और थ्रू आउट द सीरीज़ आप देखेंगे कि ये लाल कलर जो है उस सिस्टम का प्रतीक है, उस सिस्टम के लोग लाल करते हैं। और एक अजीब सा रिश्ता है Il-Nam और Gi-Hun के बीच में। तो ऐसा भी हो सकता है कि Il-Nam और Gi-Hun रिलेटेड हों, बाप बेटे हों या किसी तरीके से रिलेटेड हों, क्योंकि सीरीज़ में बहुत सारी ऐसी जगह आती है। एक जगह आती है जब वो दूध लेने जाते हैं Gi-Hun और वो बोलते हैं कि वो लैक्टोस इंटॉलरेंट हैं, वो चॉकलेट ड्रिंक पसंद करेंगे, और तभी Il-Nam बोलते हैं कि हाँ मेरा बेटा भी ऐसे ही करता था और मैं बहुत धुलाई करता था बेटे की।
पिटाई करता था बेटे की। और और भी कई सारे ऐसे हैं कि वो Il-Nam जब मर रहे होते हैं तो अपने डेथ बेड पे इन्हीं को बुलाते हैं, Gi-Hun को, कि लास्ट में मर रहे हैं तब भी एक लास्ट गेम खेलेंगे, एक लास्ट बेट करेंगे। और ये सारी चीज़ें एक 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 इंडिकेशन देती हैं कि Il-Nam और Gi-Hun के बीच कोई तो रिलेशन है, कोई तो रिलेशन है जो हमें पता चलेगा। हो सकता है कि ये एक सिस्टम का हिस्सा हो जाए, जैसे कि जो फ्रंट मैन है वो हैं, वो फ्रंट मैन कॉप के भाई हैं जो एक प्लेयर थे, वो हमें देखने पता चलता है जब हम फाइल्स देख रहे होते हैं। वो भाई जब फाइल स्क्रॉल कर रहे होते हैं तो उन्हीं के भाई का एक लिस्ट में नाम होता है जिसमें वो एक प्लेयर होते हैं। इसका मतलब ये है कि वो जीत जाते हैं, मरते नहीं हैं, जीत जाते हैं, वन ऑफ द विनर। और वो जीतने के बाद, पैसा आने के बाद, अब क्या पता आपको काम करने की नहीं ज़रूरत है या आप चाहते हैं कि कहीं कुछ तो काम करें और आप सिस्टम का हिस्सा हो गए और आप फ्रंट मैन, आप वहाँ के सबसे सीनियर मोस्ट, आप शो रनर हो गए। हो सकता है कि Gi-Hun भी वैसे ही जाए तो लड़ने के लिए, लेकिन क्योंकि आपने सीरीज़ में पहले देखा है कि उन्हें भी बैटिंग का शौक़ है, वो बैटिंग तो करते हैं। आपने एक सीन देखा है जहाँ पे वो घोड़ों पे बैट कर रहे हैं, तो उनमें और वीआईपीज़ में बहुत ज़्यादा, Gi-Hun में और वीआईपीज़ में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। फ़र्क बस इतना है कि Gi-Hun घोड़ों पे बैट कर रहे हैं और वीआईपीज़ इंसानों पे बैट कर रहे हैं। Gi-Hun यहाँ पे घोड़े पे गुस्सा हो रहे हैं कि अरे तुम कैसे हार सकते हो, और यहाँ यहाँ पे वीआईपीज़ इंसानों पे चिल्ला रहे हैं कि अरे तो बेकार गया ये बैट मेरा, राइट। और एक और पहलू ये भी है, काफ़ी डीप पहलू, कि कहीं ना कहीं हम वीआईपीज़ को देख के हमें लगता है कि कैसे लोग हैं, कितने बुरे लोग हैं, अमीर लोग सारे ऐसे ही होते हैं, लोगों को मरता हुआ देख देख रहे हैं और मज़े ले रहे हैं उसके। लेकिन ये जो स्टोरी या सीरीज़ है ये अपने आप में एक सेल्फ कमेंट्री है कि ये ये भी कहता है कि आप और हम जो व्यूअर्स हैं वो भी वीआईपी से काफ़ी अलग नहीं है। हम भी इन प्लेयर्स को मरता हुआ देख रहे हैं, लेकिन हम सीरीज़ बंद नहीं कर रहे हैं कि अब आगे नहीं देखेंगे, हम और आगे देखना चाहते हैं कि कौन जीतता है। हमको ये नहीं फ़र्क पड़ता कि जो अनजान लोग मर रहे हैं वो न मरे और ये गेम यहीं ख़त्म हो जाए। हम चाहते हैं कि ये स्टोरी आगे बढ़े, हम चाहते हैं कि जो जिनसे हम रिलेट करते हैं, जो लीड कैरेक्टर है, वो जीते, और एक आदमी के जीतने के लिए 455 लोग मर जाएं, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम लेकिन सीरीज़ देखेंगे। तो ये भी एक कमेंट्री है, एक थॉट है इस इस शो के शो के क्रिएटर्स ये भी कहना चाहते हैं कि आप और हम वीआईपी व्यूअर्स से ज़्यादा अलग नहीं है। खैर ये तो हमारा सोचना है, आप बताइएगा कमेंट्स में कि आपका क्या सोचना है, ऐसे कौन सी रहस्यमयी चीज़ें हैं या क्लूज़ हैं जो हमने मिस कर दी अभी। हो सकता है आपके कमेंट के बाद हम एक और वीडियो बना दें, आ, आप और आपका कमेंट मेंशन करें वीडियो में। आपके साथ फिर किसी मोड़ पे बहुत जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। वनक्कम।